जय हिंद मेरे डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है फ्रेजल वर्ब डे सेवन में। छः फ्रेजल वर्ब हो चुके हैं, सिक्स डेज, ये हमारा सेवेंथ डे है। तो उम्मीद करता हूँ कि अभी से पहले के जितने भी छः सेशंस हैं या सिक्स डेज हैं या सिक्सटी जो फ्रेजल वर्ब्स अभी तक हो चुके हैं वो आप सभी लर्न कर चुके होंगे, क्योंकि वो सारे फ्रेजल वर्ब्स previous year में या तो आ चुके हैं या तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्योंकि मेरा ये काम है कि मैं बार बार आपको याद दिलाऊं कि बच्चों पढ़ लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फंसते हम इसी सब में हैं, तो इनसे लर्न कर लेना है। और इसका नोट्स अलग से ज़रूर बना लीजिएगा, क्योंकि लगभग 400 से 500 फ्रेजल वर्ब्स का ये सेशन हमारा चलेगा। मतलब 40 के करीब तो मिनिमम क्लासेस मुझे लग रहा है कि होगा ही, क्योंकि अभी मैंने पूरी तरह से नहीं किया है, क्योंकि डेली डेली मैं तीन चार एक्सरसाइज बनाते चला जा रहा हूँ, क्योंकि इसे बनाने में आपको मुझे बहुत टाइम लग रहा है, क्योंकि ये देखना है कि कौन सा वर्ड इंपॉर्टेंट है, कौन सा फ्रेजल वर्ब उतना इंपॉर्टेंट नहीं रह गया है, कुछ एक का यूज़ नहीं है, कुछ एक ऑब्सोलीट हो चुका है, तो ये सब भी देख के हमें सोचना पड़ रहा है, तो उसमें थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, बट कोई बात नहीं है, अगर इसके कारण भी आपका फ़ायदा हो सके तो हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात होगी कि हमारे वजह से आपका जो है नंबर कुछ इंक्रीज हो सका है। तो इस एक्सरसाइज से अगर आपका एक नंबर भी इंक्रीज होता है तो हमारे लिए वो एक सक्सेसफुल जर्नी कही जाएगी। तो let us start phrasal verb day seven. आज का पहला शब्द है bowl over, B O W L, bowl over, मतलब किसी को आश्चर्यचकित कर देना या खुश कर देना। बॉल ओवर का अर्थ होता है किसी को खुश कर देना या आश्चर्यचकित कर देना, जैसे किसी खुश या आश्चर्यचकित कर देना। Example, when I first saw her I was bowled over by her beauty. मतलब when I first saw her I was bowled over by her beauty, मतलब जब मैंने पहली बार उसे देखा था, जब मैंने उसे पहली बार देखा था तो मैं उसकी सुंदरता पे आश्चर्यचकित हो गया था, मतलब मोहित हो गया था, विस्मित हो गया था। तो जब मैंने पहली बार उसे देखा था तो मैं उसकी सुंदरता पे मोहित हो गया था या आश्चर्यचकित हो गया था। तो बॉल ओवर मतलब आश्चर्यचकित हो जाना या फिर खुश कर देना किसी को, किसी को आश्चर्यचकित या खुश कर देना, बॉल ओवर। नेक्स्ट है ये ब्रेसअप, ब्रेसअप मतलब होता है रेडी विथ करेज, मतलब जब हम किसी बुरे परिस्थिति का सामना करने के लिए साहस के साथ तैयार हो जाते हैं। ब्रेसअप मतलब जब किसी बुरे परिस्थिति का, तकलीफों का, परेशानियों का सामना करने के लिए हम साहस के साथ खड़े हो जाते हैं, हिम्मत के साथ तैयार हो जाते हैं, तो उसी को हम कहते हैं brace up, ready with courage, साहस के साथ तैयार रहना। एग्जाम्पल देखते हैं ब्रेसअप का। I braced myself up for Valentine's Day. I braced myself up for Valentine's Day, मतलब वैलेंटाइंस डे के लिए मैं एकदम साहस के साथ तैयार हो गया था कि इस बार तो प्रपोज कर ही डालना है, रिप्लाई जो भी आए मैं इस बार हिम्मत के साथ, साहस के साथ तैयार हूं। तो ब्रेसअप का अर्थ होता है किसी भी मुश्किल परिस्थिति के लिए, मुश्किल समय के लिए साहस के साथ तैयार हो जाना। तो किसी को प्रपोज करना भी तो बहुत ही हिम्मत और साहस का काम है। तो ब्रेसअप का यही एग्जाम्पल मैंने आपके लिए लिखा है। Next, branch out. Branch out का अर्थ होता है फैला देना। ब्रांच आउट मतलब फैला देना, मतलब जैसे कि आपका बिजनेस फैल रहा है, एक नया बिजनेस शुरू कर दिया, तो उसने आप क्या किया, आपने बिजनेस को फैला दिया। तो ब्रांच आउट मतलब एक्सपैंड, फैला देना। Example, now I will branch out into online teaching. ये मैंने अपने लिए ही लिखा है। Now I will branch out into online teaching. अब मैं ऑनलाइन टीचिंग में अपने व्यापार या जो टीचिंग है उसे फैलाऊंगा, क्योंकि टीचिंग हमारे लिए प्रोफेशन है। तो अब मैं ऑनलाइन टीचिंग की तरफ भी फैलूंगा, उधर बढ़ाऊंगा अपने टीचिंग को, क्योंकि हम लोग पहले मेनली ऑफलाइन में थे, अब हम धीरे धीरे ऑनलाइन की तरफ भी शिफ्ट कर रहे हैं। दोनों का हमें बैलेंस बैठा के रखना है, ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों ही जरूरत है अब। चलिए नेक्स्ट, तो ब्रांच आउट मतलब एक्सपेंड करना, फैला देना। नेक्स्ट है 64, ब्रेव आउट। ब्रेव आउट का अर्थ होता है एकदम साहस से मुश्किलों का या किसी परिस्थिति का सामना करना, साहस के साथ परिस्थिति का सामना करना। Brave out, to deal bravely with bad situation, मतलब खराब परिस्थिति से साहस से, से मुकाबला करना या साहस के साथ सामना करना, बुरे समय का साहस से सामना करना। 64, ये previous year में है। previous year में ये ब्रेव आउट सेम क्वेश्चन इस तरह का आया था। उसमें लिखा था कि बाढ़ के कारण चारों तरफ पानी था और हम उसी से होके गुजरे थे। तो बाढ़ का पानी चारों तरफ फैला हुआ है तो उससे होके गुजरना एक साहस की बात है, तो उसके लिए भी ब्रेव आउट उन्होंने दिया था, previous year में एग्जाम्पल में आ चुका है। तो मैंने ही, मैंने भी वैसा ही एग्जाम्पल आपके लिए लिखा है कि द वेदर लुक्ड स्टॉर्मी, मौसम ऐसा लग रहा था कि आंधी आने वाली थी।
But we decided to brave it out, लेकिन हमने निर्णय लिया था कि हम उससे होके ही साहस के साथ निकल जाएंगे, वहां से बाहर निकलेंगे। तो मौसम आंधी तूफान का लग रहा था, लेकिन हमने निर्णय लिए थे कि हम साहस के साथ उसे पार कर जाएंगे। तो ब्रेव आउट मतलब हिम्मत के साथ बुरे समय का या बुरे परिस्थिति का सामना करना। Next 65, break away. Break away मतलब किसी से अलग हो जाना या भाग जाना, किसी भी ग्रुप से, संस्था से, ऑर्गेनाइजेशन से अलग हो जाना या भाग जाना। To leave a group और एस्केप, अलग हो जाना या भाग जाना। Break away. She tried to grab my collar. एक बहुत ही फनी एग्जांपल आपके लिए बनाया है। She tried to grab my collar but I broke away and ran into a nearby house. उसने मेरे कॉलर को कस के पकड़ने की कोशिश की थी, लेकिन मैं वहां से भाग गया था और दौड़ के एक नजदीकी के घर में घुस गया था। तो ग्रैब मतलब कस के पकड़ना। तो उसने मेरे कॉलर को कस के पकड़ने की कोशिश की, लेकिन मैं वहां से भाग गया था, उससे अलग हो गया वहां से और भाग के एक नजदीकी घर में घुस गया था। तो ब्रेक अवे मतलब अलग हो जाना या भाग जाना। जैसे कहते हैं ना कि now those two partners have broken away, अब वो दोनों पार्टनर्स जो है अलग हो गए हैं उस कंपनी से या उस फर्म से। तो ब्रेक अवे अलग होना या भाग जाना। नेक्स्ट एग्जांपल आपका, नेक्स्ट Phrasal verb 66, break down. Break down का अर्थ होता है खराब हो जाना। कोई भी यंत्र, मशीन, कोई भी चीज जब खराब हो जाती है तो उसी को हम ब्रेक डाउन कहते हैं। जैसे English में हम कहते हैं to stop working properly, to stop working properly, खराब हो जाना। एग्जाम्पल देख लीजिए, my car broke down so I had to take a taxi. मेरा कार खराब हो गया था इसलिए मुझे एक टैक्सी लेना पड़ा था। मेरा कार खराब हो गया था इसलिए मुझे एक टैक्सी लेना पड़ा था। तो ध्यान रखिएगा, ब्रेक डाउन का अर्थ होता है खराब हो जाना। Next, break in. Break in का अर्थ होता है, आप इसे यह भी कह सकते हैं इंटरप्ट कहिए या कट इन कहिए, ये भी फ्रेजल वही है, या आप चाहें तो चाइम इन भी लिख सकते हैं। Break in, cut in, chime in या टू इंटरप्ट, इन सब का अर्थ होता है बोलचाल में बाधा डालना, या जब दो लोग बात कर रहे हो तो इसके बीच में टांग अड़ाना, तो इसे हम कहते हैं ब्रेक इन, बोलचाल में बाधा डालना। तो एग्जाम्पल देख लीजिए, Don't break in when I am talking to my best friend. Don't break in when I am talking to my best friend. मतलब जब मैं अपने बेस्ट फ्रेंड से बात कर रहा हूं तो बीच में टांग मत अड़ाओ या बीच में रुकावट मत डालो या बीच में बाधा मत डालो। तो ब्रेक इन का अर्थ होता है बोलचाल में बाधा डालना या रुकावट डालना, break in.
नेक्स्ट आइए ब्रेक इनटू, तो बहुत बार previous year में पूछा जा चुका है। To enter forcefully, break into मतलब किसी के घर में जबरदस्ती चोरी या डकैती के उद्देश्य से घुसना। ब्रेक इनटू का अर्थ होता है किसी घर में जबरदस्ती चोरी या डकैती के उद्देश्य से घुसना, जिसे आप वन वर्ड में कह सकते हैं सेंधमारी। सेंधमारी करना, सेंधमारी करने जो चोर जो है दीवार वाल काट के जबरदस्ती घुस के मतलब जो है चोरी कर लेते हैं। तो चोरी या डकैती के उद्देश्य से जब हम किसी के घर में जबरदस्ती घुसते हैं फोर्सफुली, तो उसी को हम कहते हैं ब्रेक इनटू। एग्जाम्पल देखिए, सम सम हाईवेमैन, हाईवेमैन का अर्थ होता है, यहीं पे मैं लिख देता हूं रॉबर्स, डकैत। हाईवेमैन होता है रॉबर्स। तो कुछ डकैत मेरे घर में जबरदस्ती घुसे थे कल रात को, कुछ डकैत जबरदस्ती मेरे घर में कल रात को घुसे थे। तो आपको डकैत घुसे हैं तो डकैती करने के उद्देश्य से ही घुसेंगे। तो ब्रेक इनटू मतलब जबरदस्ती किसी घर में चोरी या डकैती के उद्देश्य से घुसना। नेक्स्ट है ये फ्रेजल वर्ब आपके लिए रहा ब्रेक ऑफ, मतलब किसी भी चीज को रोक देना, रोकना या तोड़ देना भी होता है, मतलब संबंध तोड़ देना, मतलब टुकड़े करने के सेंस में नहीं है, संबंध तोड़ देना, किसी से अलग हो जाना या किसी चीज को रोक देना। ये क्वेश्चन previous में आया हुआ है, मैं वही लिख रहा हूं। The police had to break off the meeting as it turn violent. Police को मीटिंग को रोकना पड़ा था चूंकि वह हिंसक हो गया था। पुलिस को मीटिंग को रोकना पड़ा था चूंकि वह हिंसक हो गया था। तो ब्रेकअप का एक अर्थ होता है रोकना या किसी से अपने संबंध को तोड़ना भी होता है, जिसका सिनोनिम आप ब्रेकअप भी बोलते हैं। ब्रेकअप का एक अर्थ ब्रेकअप भी करना भी होता है, किसी से रिलेशन खत्म कर लेना। नेक्स्ट ब्रेकअप के बाद आते हैं 70 ब्रेकआउट। मतलब अभी तक आज जितने फ्रेजल वर्ब किए उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन ब्रेकआउट से आया है और ब्रेक इनटू से आया है। तो ब्रेकआउट का अर्थ होता है जैसे कि युद्ध, बीमारी, आग या बाढ़, ये सब जब अचानक फैलता है तो उसी को हम कहते हैं ब्रेकआउट। अचानक फैल जाना, या फिर एक अर्थ ये होता है कि जब कैदी लोग जेल से भागते हैं उसे भी हम ब्रेकआउट ही कहते हैं। तो ब्रेकआउट के दो अर्थ हो गए, अचानक किसी चीज का फैल जाना जिसे युद्ध है, बीमारी है, आग है, या फिर कैदी जब जेल से भाग जाते हैं, तो इन दोनों को हम ब्रेकआउट कहते हैं। आइए एग्जाम्पल देखते हैं। Malaria broke out in our locality last year. Malaria broke out in our locality last year, मतलब पिछले साल हमारे मोहल्ले में मलेरिया अचानक चारों तरफ फैल गया था। पिछले साल हमारे मोहल्ले में मलेरिया अचानक चारों तरफ फैल गया था। तो ब्रेक आउट का प्रयोग करते हैं जब कोई चीज अचानक चारों तरफ फैलता है या फिर जब कोई कैदी जेल से भाग जाए।
तो ये रहा आपका फ्रेजल वर्ब डे 7। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को याद हो गया होगा, याद कर रहे हैं, नोट डाउन कर रहे हैं। तो इसी तरह से हमारा कारवां चलता रहेगा। आप सभी स्टूडेंट्स हमसे जुड़ते चले जाइए और लर्न करते चले जाइए कि अल्टीमेट इस क्लास का उद्देश्य तो यही है कि आप सभी स्टूडेंट्स का कुछ ना कुछ बेनिफिट हो जाए। तो डियर स्टूडेंट्स, आज यही रुकते हैं, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।